हाय दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, जो हमारी एग्जिट एग्जाम की सीरीज चल रही है उसमें आगे के क्वेश्चंस जल्दी से देख लेते हैं बिना देरी किए, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं 27 क्वेश्चन, और जो क्वेश्चन है वो हमने पिछली वीडियो में करा रखे हैं, आप देख सकते हैं। तो ब्लैंक दे रखा है, remove large amounts of solids, यानी बड़ी मात्रा में, लार्ज अमाउंट में सॉलिड्स से रिमूव करना क्या होता है, अधिक मात्रा में ठोस को पृथक कौन करता है, यानी ठोस को अलग कौन करता है, रिमूव कौन करता है, वैक्यूम फिल्टर्स, केक फिल्टर्स या क्लेरिफाइंग फिल्टर्स या क्रॉस फ्लो फिल्टर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा केक फिल्टर्स, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, ब्लैंक दे रखा है, remove small amounts of solids, यानी सॉलिड से स्मॉल अमाउंट यानी कम मात्रा में सॉलिड से पृथक करना किसका काम है, क्लेरिफाइंग फिल्टर्स का, वैक्यूम फिल्टर्स का, क्रॉस फ्लो फिल्टर्स का या केक फिल्टर्स का। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 28 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी clarifying filters is the correct answer. क्या हो जाएगा, clarifying filters is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 29, ब्लैंक दे रखा है, are dewatering machine which remove the liquid from liquid solid slurry utilising pressure up to 60 to 80 PSI। तो दोस्तों ये एक डीवाटरिंग मशीन है जिसका यूज किसके लिए किया जाता है, यानी रिमूव द लिक्विड, लिक्विड को लिक्विड सॉलिड स्लरी से अलग करना, ठीक है, utilising pressure up to 60 to 80 PSI। तो दोस्तों वो कौन सी मशीन है, मेटा फिल्टर डीवाटरिंग मशीन है, या फिल्टर कैंडल्स या सिंटर्ड फिल्टर्स या plate and frame filters presses. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, plate and frame filter presses. Option number D is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 30, तो plate and frame filter press work on the principle of. तो दोस्तों plate and frame filter press कौन से प्रिंसिपल पर काम करती है, तो सेपरेशन पर, सरफेस फिल्ट्रेशन पर, एडहेशन या रिडक्शन। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, surface filtration पर ये काम करती है plate and frame filter press. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, तो sintered filters consist of a, sintered filters consist of a blank made up of Jenna और Pyrex ground glass particles और fused in the form of a dice by heating to its centre point. तो स्लरी filtering medium, cake filters या फिल्टर केक। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिल्टरिंग मीडियम, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, ब्लैंक दे रखा है, are made up of series of metal rings and drainage grooves. तो meta filters, filter candles, filter press और सिंटर्ड फिल्टर्स। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा meta filters are made up of series of metal rings and drainage grooves. क्या बना होता है? Meta filters. Option number A is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 33, ब्लैंक दे रखा है, आर आइदर सिलेंड्रिकल शेप्ड, यानी सिलेंडर के शेप का होता है, और are in the shape of the flank test tube. तो मेटल फिल्टर्स और फिल्टर प्रेस और फिल्टर कैंडल्स और सिंटर्ड फिल्टर्स। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिल्टर कैंडल्स। क्या हो जाएगा? फिल्टर कैंडल्स, यानी कि option number C is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 34, तो feed of suspension, feed of suspension flows under pressure at a fairly high velocity across the filter medium in meta filters, cake filters, clarifying filters और क्रॉस फ्लो फिल्टर्स। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्रॉस फ्लो फिल्टर्स, यानी कि option number D is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 35, ब्लैंक दे रखा है, इज द प्रोसेस, वो कौन सा प्रोसेस है in which relatively small amount of suspended solid तो नॉट एक्सीडिंग 0.15% तो present are removed without using filters. तो क्लेरिफिकेशन, यानी वो कौन सा प्रोसेस है? क्लेरिफिकेशन, फिल्ट्रेशन, सेपरेशन, रिडक्शन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, clarification is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 36, the simplest method of clarification, यानी क्लेरिफिकेशन का सिंपलेस्ट मेथड व्हिच जो may not always be practicable, यानी जो हमेशा प्रैक्टिकेबल नहीं होता है, नहीं हो सकता है, इज तो सेपरेशन, फिल्ट्रेशन, डिकेंटेशन या ग्रेविटी सेडिमेंटेशन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्रेविटी सेडिमेंटेशन, यानी कि option number D is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 37, ब्लैंक दे रखा है, इज अ लेबोरेटरी प्रोसेस, एक लेबोरेटरी प्रोसेस है which is carried out using graduated cylinders. तो gravitational sedimentation, decantation, continuous sedimentation और सिंपल बैच सेडिमेंटेशन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिंपल बैच सेडिमेंटेशन, यानी कि option number D is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 38, तो door thickener is an example of. तो दोस्तों डोर थिकनर किसका एक एग्जाम्पल है? कंटिन्यूस सेडिमेंटेशन का और ग्रेविटेशनल सेडिमेंटेशन का और डिकेंटेशन का या सिंपल बैच सेडिमेंटेशन का।
तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कंटिन्यूअस सेडिमेंटेशन का डोर थिकनर एक एग्जाम्पल होता है। तो option number A is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 39, ब्लैंक दे रखा है sedimentation is used for clarification of fixed oil. तो दोस्तों फिक्सड ऑयल की क्लेरिफिकेशन के लिए सेडिमेंटेशन का यूज किया जाता है। तो कंटिन्यूअस सेडिमेंटेशन का यूज किया जाता है या ग्रेविटेशनल या डिकेंटेशन या सिंपल बेस सेडिमेंटेशन का। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्रेविटेशनल सेडिमेंटेशन का यूज फिक्सड ऑयल को क्लेरिफिकेशन करने के लिए किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, ब्लैंक दे रखा है is a simple method used in analytical laboratories laboratories for washing the magmas और जिलेटिनस प्रेसिपिटेट्स। तो decantation, continuous sedimentation, gravitational sedimentation या सिंपल बेस सेडिमेंटेशन। तो दोस्तों वो कौन सा सिंपल मेथड होता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा decantation is a simple method used in analytical laboratories for washing the magmas और जिलेटिनस प्रेसिपिटेट्स। तो ऑप्शन नंबर ए इज इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, ब्लैंक देख रखा है is used for removing the clarified supernatant liquid by the pouring it off from the sedimentation vessel. तो दोस्तों कंटिन्यूअस सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन, ग्रेविटेशनल सेडिमेंटेशन और सिंपल बेस सेडिमेंटेशन। तो दोस्तों किसका यूज किया जाता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, decantation is used for removing the clarified supernatant liquid by pouring it off from the sedimentation vessel. तो दोस्तों इसमें हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट mcq कर लिए हैं exit exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये है हमारा फार्मास्यूटिक्स जिसका जो क्लेरिफिकेशन और फिल्ट्रेशन चैप्टर है उससे ये mcqs लिए गए हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।